हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। दोस्तों, रोज़ की तरह आज हम आपके लिए एक बहुत ही खास टॉपिक लेकर आए हैं। आज हम आपको खिचड़ी से जुड़ी कुछ रोचक और ख़ास बातें बताएंगे। खिचड़ी शब्द भारत के इतिहास, सभ्यता और संस्कृति से जुड़ा हुआ है। उत्तर भारत में मकर संक्रांति पर खिचड़ी खाने, खिलाने और दान में देने की परंपरा है। सच पूछिए तो देश के कई राज्यों में त्यौहार पर खिचड़ी बनाने का रिवाज है। बंगाल, बिहार, हरियाणा, झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा में यह बड़े ही शौक से खाई जाती है। दक्षिण भारत में भी इसे कुछ अलग तरह से तैयार किया जाता है। तमिलनाडु में पोंगल की recipe खिचड़ी से मिलती जुलती ही है। खिचड़ी बनाने से आसान शायद ही कोई और व्यंजन होगा। जब कुछ नया बनाने का मन ना हो तो मन में रमने के लिए तैयार रहती है खिचड़ी। चाहे दाल और चावल को हल्दी नमक के साथ उबाल लीजिए या फिर सब्जियां, घी और मसाले मिलाकर इसके स्वाद को उबाल लीजिए। नौकरी पेशा लोगों के लिए तो आराम का खाना है। खिचड़ी झट से बन जाती है। उसमें आलू छीलकर डाल दिया और निकाल कर चोखा भी बना सकते हैं। स्वाद में भी यह गजब की होती है। कहते हैं कि मकर संक्रांति पर नए अन्न की खिचड़ी खाने से पूरे साल आरोग्य मिलता है और इससे शरीर नए मौसम के लिए तैयार होता है। तभी तो लोगों ने इसे कंफर्ट फूड का नाम दे दिया है। आमतौर पर खिचड़ी को बीमारों का खाना कहा जाता है। जब किसी की सेहत खराब हो तो इसे ही खाने की हिदायत दी जाती है, लेकिन इसमें इनोवेशन की भरपूर गुंजाइश है। चावल के साथ दालें बदल बदल कर कई तरह की सब्जियां मिलाकर देसी घी के साथ अलग अलग तरह के फ्लेवर में छोंक लगाकर इसकी तासीर और खुशबू बदल दी जाती है। चाहे कोई शेफ़ हो या एक आमजन, खिचड़ी की रंगत बदलने के तरीके सभी के पास मौजूद है। शेफ़ संजीव कपूर के घर में भी हर रंग की खिचड़ी बनती है। वह कहते हैं, हमारे घर में हफ्ते में दो बार नियमित तौर पर खिचड़ी बनती है। इसके लिए कुछ भी सोचना नहीं पड़ता। कभी दाल बदल ली तो कभी ब्राउन राइस के साथ बना ली। वैसे हम छिलकों वाली हरी मूंग की दाल के साथ खिचड़ी बनाते हैं। छोंक देसी घी के साथ लौंग को लगाते हैं। हल्का, पचाने में आसान और पौष्टिकता से पूर्ण हेल्दी फूड खिचड़ी को आयुर्वेदिक फूड भी माना जाता है। आयुर्वेद में इसे वात, पित्त और कफ को संतुलित करने वाला आहार माना गया है। खिचड़ी से शरीर की इम्यूनिटी पावर भी मजबूत होती है। चावल से कार्बोहाइड्रेट्स, दाल से प्रोटीन मिलता है। सब्जियां मिलाने से विटामिन और मिनरल्स मिल जाते हैं। जीरे का तड़का और घी मिलाने से इसकी गुणवत्ता और बढ़ जाती है। Fibre, vitamin C, calcium, magnesium, phosphorus और पोटेशियम जैसे गुणों वाली दाल की खिचड़ी वाकई में बहुत खास है और आपके लिए आज की डेट में बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, अगर हो सके तो हफ्ते में कम से कम दो दिन आप भी खिचड़ी का सेवन अवश्य करें। तो दोस्तों, ये हमने आपको खिचड़ी से जुड़ी कुछ खास और रोचक बातें बताई। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप कोई भी जानकारी जानना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम जल्दी आपको उसका उत्तर देंगे। धन्यवाद।